1979 की बात है, एक आसाम का 19 साल का लड़का जब एक नदी के किनारे से जा रहा था तब वो कई सारे एक सांप एक साथ मरे हुए देखता है जो नदी में पानी के साथ आए थे और उस एरिया में दूर दूर तक कोई पेड़ नहीं होने की वजह से हीट की वजह से मारे गए। ये इंसिडेंट देखकर वो 19 साल का लड़का खुद उस जगह पे सबसे पहले 20 बाम्बू के पेड़ लगाता है और फिर हर दिन वहां पे जाकर अलग-अलग पेड़ लगाता है। ऐसे वो एक दो दिन नहीं, एक दो महीने नहीं, एक दो साल नहीं, बल्कि 40 साल वहां पे जाकर पेड़ लगाता है। और जिस जगह पे पहले कुछ भी नहीं था वहां पे लगभग 1360 एकड़ एरिया में फॉरेस्ट खड़ा करता है। अब दोस्तों वो फॉरेस्ट कई जानवरों का घर है और उस इंसान का नाम jadav payeng है, जिसे forest man of india भी कहा जाता है। उन्हें इस काम के लिए 2015 में पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया है। ये स्टोरी हमें ये बताती है कि success is not a miracle और mystery, it is the result of your consistent efforts. इसी तरह के इंफॉर्मेटिव facts डेली देखने के लिए इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए।